हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi chess videos में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Anand जी का फर्स्ट रिकॉर्डेड सेक्रीफाइस देखेंगे। ये game जो है 1982 में खेली गई थी, जहां पे Viswanathan Anand जी के ब्लैक पीसेस थे, उनके सामने ओपोनेंट थे Sridhar NR, और ये जो है जूनियर चैंपियनशिप Tamil Nadu में game खेली गई थी और इस game को I guess bulletin में जो है पब्लिश भी किया गया था। इस game में Sridhar ने game की शुरुआत की d4 से एंड now Anand जी ने खेला knight to f six and after c four g six knight c three and now d six. So King's Indian defence, जहाँ पे White ने e4 खेला and now bishop to g seven, f three, castling short, bishop to e three, e five, d five and now c five, जबकि वहाँ पे जो है सी सिक्स अभी मॉडर्न ट्रीटमेंट है, but anyways c five, now bishop to d three, knight to h five. Knight h five का आइडिया यहाँ पे है, ब्लैक जो है simply f five pawn push करना चाहता है और वहाँ पे जो है और ज़्यादा स्पेस गेन करना चाहता है। आ, इस पोजीशन में White ने खेला knight g to e two and now f five, e captures on f five, g captures on f five and now queen d two. और माइट भी यहाँ पे आइडिया होना चाहिए bishop to h six and long castle, but game में जो है White ने कभी ये किया ही नहीं, एक्चुअली वो कर सकता था। इस पोजीशन में Anand जी ने ए सिक्स खेला। सो इन केस अगर लॉन्ग कैसल आता है तो वो जो है पॉन टू अब ई फाइव ब्रेक के लिए भी सोच सकते हैं और नाइट बी फाइव को स्टॉप भी शायद करना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो है डी सिक्स आपका वीकनेस है और अगर आप जो है क्वीन लेके कहीं जाना चाहते हो तो नाइट बी फाइव नहीं आना चाहिए। इस पोजीशन में और White ने जो है शॉर्ट कैसल खेला, जबकि उधर जो है long castle and bishop to h six दोनों ही जो है वो ओके था। But anyways short castle, now knight to d seven, king to h one, knight d to f six, queen c two, और यहाँ पे Anand जी ने जो है ई फोर खेला और टेम्पररी एक पॉन को सेक्रीफाइस किया है। सो, यहाँ पे दोस्तों वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए कि क्या आइडिया हो सकता है यहाँ पे ब्लैक का, क्यों ब्लैक जो है एक पॉन सेक्रीफाइस देना चाहता है यहाँ पे। रेडी दोस्तों, यहाँ पे White ने खेला pawn captures and now first knight g four. So अब देखिए क्या हुआ कि जैसे ही आपने ई फोर खेला, राइट, अगर एफ एफ फाइव का पॉन जैसे ही रिमूव हुआ, जी फोर के लिए जगह खाली हो गई। और दूसरी चीज़ है, जैसे ही नाइट जी फोर पर पहुंची, यहाँ पे queen h four, rook f six, rook h six, ये सारे आइडियाज जो है काफ़ी डेंजरस है, क्योंकि इस बिशप को तो यहाँ से मूव होना ही पड़ेगा और बिशप कहीं और मूव होता है then वहाँ पे जो है क्वीन टू एच फोर काफ़ी डेंजरस है। So bishop to g one white ने खेला एंड now Anand जी ने खेला एफ फोर। सो टेम्पररी जो है बिशप भी बंद है और यहाँ पे जो है White के पीसेस जो है वो इतना जल्दी एक्टिव नहीं हो सकते। फॉर एग्जांपल उसी पोजीशन में अगर आप कैप्चर करते हो then simply knight captures on e four और all of a sudden white के पीसेस जो है वो भी game में आना शुरू हो जाएंगे। But anyways bishop to g one के बाद Anand जी ने खेला f four, and now E five. और ये काफ़ी ज़रूरी मूव थी कि आप अपने बिशप को जो है वहाँ से एक्टिव करो। And now bishop captures on E five, bishop takes on H seven, king H eight. और इस पोजीशन में जो है बिशप टू जी सिक्स शायद ज़्यादा अच्छा था, जिस केस में क्वीन टू जो है वो जी फाइव आ जाता है and after bishop captures on H five, queen captures on H five. और अब जो है rook F three with an idea of rook to H three. और ये game जो है दोस्तों थोड़ी जो है Black के लिए अच्छी है। Black को थोड़ा बहुत यहाँ पे इनिशिएटिव है क्योंकि एच फाइव ओपन है, राइट, और उधर जो है Black के पीसेस आराम से आ सकते हैं। दूसरी ओर आपके पास जो है रुक टू एच थ्री खेलने का टाइम नहीं है क्योंकि उसमें जो है नाइट टू एफ टू आ जाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ, Black यहाँ पे रुक एफ सेवन खेल सकता है and after rook H three just जो है knight to F two check. So लग ऐसा रहा है कि ओके दो पीस मिल रहे हैं रुक के बदले में तो अच्छा ही होगा, बट ऐसा नहीं है। Bishop captures F two, then bishop captures H three, G captures H three and now queen to F three check, king G one and queen captures on H three. और अब क्या हो रहा है, सिंपली जो है रुक जी एट आ रहा है। लास्ट पीस भी game में आ जाएगा और यहाँ पे game जो है काफ़ी जल्दी फिनिश हो जाएगी Black की फेवर में। But bishop G six, queen G five, after bishop capture H five, queen captures H five and rook F three. जरूरी नहीं है कि White जो है रुक एच थ्री खेले और इसीलिए यहाँ पे जो है वो White को बेस्ट चांस रहता। बट game में क्या हुआ दोस्तों कि किंग एच एट के बाद खेला गया क्वीन टू जी सिक्स और ये मूव इतनी अच्छी नहीं है। यहाँ पे कंप्यूटर सजेस्ट कर रहा है कि सिंपली नाइट टू जो है वो आप एफ सिक्स खेलो और इस बिशप को जो है वो कैप्चर कर दो। अगर आप यहाँ पे आई मीन White जो है एच थ्री खेलता है then knight takes on H seven and after pawn captures on G four simply queen H four जो है वो वहाँ पे किलर मूव है क्योंकि बिशप टू एच टू के बाद bishop captures on G four. और अब देखिए इवन जो है एफ थ्री की भी थ्रेट है, राइट, और साथ साथ जो है रुक भी आ रहा है जी एट पे। सो ये पोजीशन जो है वो Black के लिए जस्ट विनिंग है। बट game में क्या हुआ कि क्वीन टू जी सिक्स के बाद खेला गया रुक टू एफ सिक्स और यहाँ पे अब आया queen captures on H five, जबकि उधर कंप्यूटर सजेस्ट कर रहा है कि क्वीन टू जस्ट जो है जी फाइव। ये यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा अच्छा है क्योंकि अगर आप कैप्चर करते हो then simply जो है queen captures H five with check आ जाएगा। और अगर आप क्वीन ई एट जैसा कुछ खेलते हो, राइट, आपको रुक एच सिक्स खेलना है तो आपको जो है वहाँ पे रुक को अनपिन करना पड़ेगा पहले, अदरवाइज क्वीन अंडर अटैक थी। सो क्वीन ई एट जैसा कुछ खेलते हो then क्या होगा, बिशप टू डी थ्री। और गेम जो है तीनों रिजल्ट के लिए ओपन है। बट game में क्या हुआ कि रुक टू एफ सिक्स के बाद खेला गया queen captures on H five and now rook to H six, वो जो है टेम्पररी सेक्रीफाइस था, क्वीन पे अटैक है and after queen F seven rook captures on H seven, जबकि उधर रुक एच सिक्स के बाद कंप्यूटर सजेस्ट कर रहा है कि queen captures on H six जो है अब यहाँ पे खेलना ही पड़ेगा, जिस केस में knight takes and after bishop to D three, ये जो है White के लिए बेस्ट चांस रहता। बट डेफिनेटली दोस्तों यहाँ पे Black जो है वो विनिंग है। बट game में रुक एच सिक्स के बाद खेला गया queen F seven and now rook takes on H seven, queen पे अटैक है and queen to G six, rook to H six. आप जो है directly rook takes on H seven and queen to G six के बाद डायरेक्टली जो है क्वीन एच फोर के लिए नहीं जा सकते। अदरवाइज क्या होगा कि queen E eight check, king G seven and even जो है knight captures on F four वो वाइट के लिए अच्छा है क्योंकि वाइट के पीसेस जो है अब game में आ रहे हैं। But rook takes H seven, queen G six and Anand ji ने खेला रुक टू एच सिक्स, क्वीन पे अटैक है and now queen to F seven. Idea ये है कि यहाँ पे आप अगर डायरेक्टली जो है rook captures H two and then जो है क्वीन टू एच फोर जैसा कुछ आइडिया करते हो, देन क्वीन ई एट वहाँ पे जो है परपेचुअल हो रहा है। सो, इसीलिए अब Anand जी ने क्या मूव खेली होगी यहाँ पे, वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए। ये काफ़ी दोस्तों इंपॉर्टेंट मूव है और ये है Anand जी का जो है फर्स्ट एवर रिकॉर्डेड सेक्रीफाइस, या फिर आप कह सकते हो उनका फर्स्ट सेक्रीफाइस। रेडी दोस्तों, यहाँ पे Anand जी ने खेला बिशप टू ई सिक्स, अपने बिशप का सेक्रीफाइस दे दिया ताकि परपेचुअल अवॉइड किया जाए। और अब ये रुक जो है लास्ट रैंक को डिफेंड कर रहा है और वाइट की game जो है यहाँ पर फिनिश हो चुकी है। अब game में खेला गया pawn captures on E six, but now rook captures on H two check, bishop captures on H two and queen to H four के बाद Anand जी के ओपोनेंट ने रेजिग्नेशन दे दिया, Sridhar ने रेजिग्नेशन दे दिया। रीजन ये है कि आपके पास कुछ बचा ही नहीं है क्वीन कैप्चर एच टू को स्टॉप करने के लिए। माइट भी आप जो है एक और मूव खेल सकते हो, क्वीन ई एट चेक, या कहीं पे भी जो है क्वीन चेक दे के अपनी क्वीन का सेक्रीफाइस कर दो एंड देन जो है नेक्स्ट मूव में चेकमेट होने दो। सो, दोस्तों कैसी लगी आपको Viswanathan Anand जी की ये game, उनका जो है फर्स्ट सेक्रीफाइस और आज का ये वीडियो। आई होप मेरा वीडियो और ये game दोनों ही आपको काफी पसंद आया होगा। पसंद आया है तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूले। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।